हेलो फ्रेंड्स, romanchak tathya में आज आप सबको यह बताने जा रहे हैं कि arjun के रथ पर hanuman जी क्यों हुए थे विराजमान। hanuman जी लंका युद्ध के समय अपने प्रभु श्री राम की सेवा के लिए त्रेता युग में उपस्थित थे। श्री राम ने जब जल समाधि ली तो hanuman जी को यहीं पृथ्वी पर रुकने का आदेश दिया। तब से माना जाता है कि hanuman जी पृथ्वी पर ही वास करते हैं। द्वापर युग में जब उनको पता चला था कि उनके ही प्रभु श्री कृष्ण के अवतार में पृथ्वी पर दोबारा अवतरित हुए हैं तो वे अत्यंत प्रसन्न हुए। कहा जाता है कि mahabharat के युद्ध में भगवान श्री कृष्ण की इच्छा के अनुरूप बजरंगबली arjun के रथ की ध्वजा पर विराजमान रहे। इससे जुड़ा एक प्रसंग आनंद रामायण में मिलता है, जिसमें hanuman जी arjun के घमंड को तोड़ते हैं। एक बार जब रामेश्वरम में arjun की मुलाकात hanuman जी से होती है तो दोनों लोग लंका युद्ध को लेकर चर्चा करने लगते हैं। arjun को उस समय स्वयं पर संसार का सबसे बड़ा धनुर्धर होने का अभिमान था। इसी अभिमान के कारण arjun ने श्री राम का अपमान कर दिया। बातचीत में उन्होंने hanuman जी से कहा कि आपके प्रभु श्री राम तो बड़े वीर योद्धा और धनुर्धर थे, तो उन्होंने लंका जाने के लिए बाणों से ही सेतु का निर्माण क्यों नहीं कर दिया था। इस पर hanuman जी ने कहा कि बाणों का पुल वानर सेना के भार को सहन नहीं कर पाता, इसलिए बाणों का पुल श्री राम ने नहीं बनाया था। तब arjun ने घमंड से कहा कि वे तो बाणों का ऐसा पुल बना देते जो कभी टूटता ही नहीं। arjun ने hanuman जी से कहा कि सामने तालाब में वो बाणों का पुल तैयार करके दिखाते हैं जो आपका भार सहन कर लेगा। उस समय hanuman जी अपने सामान्य रूप में थे। अभिमान से चूर arjun ने अपने बाणों से तालाब पर एक सेतु का निर्माण कर दिया और hanuman जी को चुनौती दे दी। arjun के बनाए सेतु को देखकर hanuman जी ने कहा कि यदि ये सेतु उनका वजन सहन कर लेगा तो वो अग्नि में प्रवेश कर जाएंगे, और अगर ये टूटता है तो तुमको अग्नि में प्रवेश करना होगा। arjun ने शर्त स्वीकार कर ली। hanuman जी ने विशाल रूप धारण किया और जैसे ही पहला पग उस सेतु पर रखा, वह सेतु डगमगाने लगा। दूसरा पैर रखते हुए सेतु चरमराने लगा। उस पुल की हालत देखकर arjun का सिर नीचे हो गया। hanuman जी ने जैसा ही तीसरा पग रखा तो वह तालाब खून से लाल हो गया। ये देखकर hanuman जी सेतु से नीचे आ गए और arjun को अग्नि प्रज्वलित करने को कहा। अग्नि प्रज्वलित होते ही hanuman जी उसमें प्रवेश करने वाले थे, तभी भगवान श्री कृष्ण प्रकट हुए और hanuman जी को ऐसा करने से रोका। उन्होंने कहा कि हे भक्त श्रेष्ठ, आपके पहले ही पग के रखते यह सेतु टूट गया होता। अगर मैं कछुआ बनकर अपनी पीठ पर आपका भार सहन नहीं करता। तीसरा पग रखते ही मेरी पीठ से खून निकलने लगा था। यह सुनकर हनुमान जी दुखी हो गए और उन्होंने भगवान श्री कृष्ण से क्षमा मांगी। उन्होंने कहा कि वे अपराधी हैं, उनके कारण उनके प्रभु को दुख पहुंचा है। इस पर श्री कृष्ण बोले कि ये सब उनकी ही इच्छा थी। उन्होंने हनुमान जी से कहा कि आप mahabharat युद्ध में arjun की रथ पर लगी ध्वजा पर विराजमान रहें। जब mahabharat का युद्ध हुआ तो arjun की रथ पर हनुमान जी शिखर पर लगे ध्वज पर विराजमान हो गए। आपको शायद ही पता होगा कि जब mahabharat का युद्ध समाप्त हो गया था और जब arjun के रथ के ऊपर से हनुमान जी और भगवान श्री कृष्ण नीचे उतर गए थे, उसी क्षण arjun के रथ में विस्फोट हो गया था, क्योंकि arjun के रथ के ऊपर शत्रुओं ने इतने अस्त्र और शस्त्र चलाए थे। उस समय इन अस्त्रों और शस्त्रों से arjun की रक्षा हनुमान जी ने ही की थी।